हेलो दोस्तों तो आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel Indian exam maker पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं UP POLICE 2024 के लिए जीके जीएस का Prectice Set छठवां। तो दोस्तों, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, इसलिए कि क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से पढ़ते जाना। तो चलिए दोस्तों, आप ज़्यादा समय बर्बाद ना करते हुए आज की इस वीडियो क्लास को करते स्टार्ट। और उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को नहीं किया है लाइक, तो जल्दी से कर दो लाइक, और चैनल पर तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दो, जिससे कि अगली वीडियो क्लास की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुँच सके। तो दोस्तों, यहाँ पर ये क्वेश्चन नंबर अड़तीस से स्टार्ट हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर अड़तीस में है, दिसंबर 2023 में किसे छत्तीसगढ़ राज्य विधानसभा का अध्यक्ष चुना गया है? दोस्तों ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है। तो दोस्तों बताइएगा इसका सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर ये है ऑप्शन बी, डॉक्टर रमन सिंह को। दोस्तों डॉक्टर रमन सिंह को दिसंबर 2023 में अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य का विधानसभा अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस, उत्तर प्रदेश में कितने कृषि जलवायु क्षेत्र हैं? तो दोस्तों बताइएगा उत्तर प्रदेश में कितने कृषि जलवायु क्षेत्र हैं? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है यह है ऑप्शन सी, नौ। दोस्तों उत्तर प्रदेश में नौ कृषि जलवायु क्षेत्र हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस, यमुना नदी का उद्गम स्थान है। तो दोस्तों बताइएगा यमुना नदी का जो उद्गम स्थान है ये कहाँ से है? तो दोस्तों ये जो यमुना नदी है, इसका यमुना नदी का जो उद्गम स्थान है ये बंदरपूंछ से हुआ है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, निम्नलिखित में से देश के खाद्यान्न उत्पादन में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो दोस्तों बताइएगा उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है देश के खाद्यान्न उत्पादन में? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है यह है ऑप्शन सी, प्रथम स्थान। दोस्तों खाद्यान्न उत्पादन के मामले में उत्तर प्रदेश का पहला स्थान है पूरे देश में। क्वेश्चन नंबर बयालीस, अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों बताइएगा अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन डी, बारह मई को। दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस बारह मई को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद स्थित है। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर ये ऑप्शन सी, लखनऊ में। दोस्तों उत्तर प्रदेश में दोस्तों जो कृषि अनुसंधान परिषद है ये आपका लखनऊ में स्थित है। क्वेश्चन नंबर चवालीस, किसके शासनकाल के दौरान अजंता की गुफाएँ निर्मित की गई थी? तो दोस्तों बताइएगा अजंता की जो गुफाएँ ये किसके शासन में काल में निर्मित की गई थी? तो दोस्तों तो इसका जो सही आंसर ये ऑप्शन ए, वाकाटक। और दोस्तों ये अजंता की गुफा ये आपके महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, नदी का बहता हुआ जल किस प्रकार का ऊर्जा का संवहन करता है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर ये ऑप्शन डी, गतिज ऊर्जा। दोस्तों ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, साइंस का था। क्वेश्चन नंबर छियालीस, कार्बनिक यौगिक में कार्बन की संयोजकता हमेशा होती है। तो बताइएगा इसका सही आंसर कितनी होती है कार्बन की संयोजकता? तो इसका आंसर ऑप्शन डी, चार होती है। दोस्तों कार्बनिक यौगिक में कार्बन की संयोजकता चार होती है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, दिसंबर 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व के सबसे बड़े ध्यान केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया है? तो दोस्तों बताइएगा कहाँ किया है? तो इसका जो सही आंसर ये ऑप्शन ए, वाराणसी में। दोस्तों ये मोदी जी ज़्यादातर काम करते हैं ये बनारस में ही करते हैं धर्म से रिलेटेड। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, उत्तर प्रदेश के किस जिले में देश का प्रथम पुलिस संग्रहालय की स्थापना की गई है? तो दोस्तों बताइएगा सब पुलिस संग्रहालय की स्थापना जो है उत्तर प्रदेश के किस जिले में की गई है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा यह है ऑप्शन बी गाजियाबाद में। क्वेश्चन नंबर उनचास, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित नहीं है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी संघीय। दोस्तों भारतीय संविधान की प्रस्तावना में ये संघीय उल्लेखित नहीं है। बाद बाकी आपका समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और लोकतंत्रात्मक दोस्तों ये आपके संविधान की प्रस्तावना में निहित है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी संघीय नहीं है। क्वेश्चन नंबर पचास, जौनपुर में किसके द्वारा निर्मित अटाला मस्जिद अन्य मस्जिदों के निर्माण के लिए एक मिसाल बन गई है? तो दोस्तों इसका निर्माण करवाया था इब्राहिम सरकी ने। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, सितंबर 2023 में स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 के पुरस्कार में कौन सा शहर प्रथम श्रेणी के अंतर्गत पहले स्थान पर था? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर ये ऑप्शन सी इंदौर। दोस्तों आपके इंदौर शहर की जो गिनती होती है ये सबसे स्वच्छ शहर में गिनती की जाती है। क्वेश्चन नंबर बावन, हमारे पेट में स्थित पाचक रस में मुख्य रूप से होता है, क्या होता है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर ये है ऑप्शन सी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। दोस्तों हमारे पेट में स्थित पाचक रस जो मुख्य रूप से होता है ये होता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। क्वेश्चन नंबर तिरपन, थायराइड ग्रंथि के सामान्य कामकाज के लिए निम्नलिखित पोषक तत्वों में से कौन सा आवश्यक है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर ऑप्शन सी आयोडीन। दोस्तों थायराइड ग्रंथि जो इसको बोलते हैं मतलब कि घेंगा रोग, घेंगा रोग किसकी कमी से होता है? तो दोस्तों ये आयोडीन की कमी से होता है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन नंबर चौवन, जगन्नाथ मंदिर किस राज्य में है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है ये आपका ऑप्शन बी उड़ीसा में है। दोस्तों ये आपका जगन्नाथ मंदिर जो है ये उड़ीसा में है और ये किस भगवान का मंदिर है? ये विष्णु भगवान का मंदिर है। क्वेश्चन नंबर पचपन, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने साम्राज्य की सीमाओं की सुरक्षा हेतु एक विशेष सेना को नियुक्त किया था? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन डी अलाउद्दीन खिलजी ने। दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी सुल्तान ने साम्राज्य की सीमाओं की सुरक्षा हेतु एक विशेष सेना को नियुक्त किया था। क्वेश्चन नंबर छप्पन, वर्ष 2023 का शांति का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है ये ऑप्शन बी नरगिस मोहम्मदी को। दोस्तों 2023 का शांति नोबेल पुरस्कार मोहम्मद नरगिस को प्रदान करने की घोषणा की गई थी। क्वेश्चन नंबर सत्तावन, अर्थशास्त्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है ये ऑप्शन बी अमर्त्य सेन को दोस्तों अर्थशास्त्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार दिया गया था। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, निम्नलिखित में से कौन भारत के संसद के दोनों सदनों में से किसी का भी सदस्य नहीं होता है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर ये ऑप्शन तीसरा भारत के राष्ट्रपति। दोस्तों जो भारत के राष्ट्रपति होते हैं ये संसद के दोनों सदनों में से किसी का भी सदस्य नहीं होते हैं। क्वेश्चन नंबर उनसठ, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों बताइएगा ये जो ऑप्शन दिए गए चार इनमें से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी श्रृंगवेरपुर फैजाबाद में नहीं है। बाद बाकी आपके हस्तिनापुर मेरठ में है, विंध्याचल मिर्जापुर और देवा शरीफ बाराबंकी। दोस्तों ये तीन सही हैं और बाकी ये चौथा नंबर सी सुमेलित नहीं हो रहा है, इसका सही आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर साठ, निम्नलिखित में से कौन विधायकी सत्र को सत्रावसान करने की अधिसूचना जारी करता है? तो दोस्तों बताइएगा कौन अधिसूचना जारी करता है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा यह है ऑप्शन सी, राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर इकसठ, भारत में पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी की स्थापना कहाँ की गई है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन बी, दोस्तों ये लखनऊ में स्थापित की गई है para badminton academy. Question number बासठ, निम्न में से उत्तर प्रदेश की किस जनपद में आर्यभट्ट नक्षत्रशाला स्थित है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर ये ऑप्शन डी, रामपुर में। दोस्तों उत्तर प्रदेश के रामपुर जनपद में आर्यभट्ट नक्षत्रशाला स्थित की गई है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ, सैयद सालार मेला आयोजित होता है, तो बताइएगा कहाँ होता है ये सैयद सालार मेला? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है ये ऑप्शन ए, बहराइच में है। दोस्तों ये सैयद सालार मेला जो आयोजित होता है ये आपके बहराइच में आयोजित होता है। क्वेश्चन नंबर चौंसठ, उत्तर प्रदेश विधान परिषद की संपूर्ण सदस्य संख्या है, तो बताइए कितनी उत्तर प्रदेश विधान परिषद की संपूर्ण सदस्य संख्या? तो यह ऑप्शन सी सौ। दोस्तों सौ है उत्तर प्रदेश की विधान परिषद की संपूर्ण सदस्य संख्या। क्वेश्चन नंबर पैंसठ, किसी देश का आर्थिक विकास किस पर निर्भर करता है? तो बताइएगा दोस्तों किस पर निर्भर करता है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। दोस्तों प्राकृतिक संसाधन पर भी, पूंजी निर्माण और बाजार के आकार पर भी निर्भर करता है। क्वेश्चन नंबर छाछठ, किस रोग से रक्षा करने के लिए शिशुओं को डीपीटी का टीका लगाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा यह है ऑप्शन डी, रोहिणी, कुकर खांसी तथा टिटनेस से बचाव के लिए दोस्तों शिशुओं को डीपीटी का टीका लगाया जाता है। क्वेश्चन नंबर सड़सठ, चमेरा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर ये ऑप्शन बी, हिमाचल प्रदेश में। दोस्तों ये चमेरा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। क्वेश्चन नंबर अड़सठ, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की जनसंख्या भारत की जनसंख्या कितनी प्रतिशत है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सोलह दशमलव पाँच जीरो है। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, दिसंबर 2023 में उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में कितने साइबर अपराध पुलिस स्टेशन खोलने की मंजूरी दी है? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी, सत्तावन पुलिस स्टेशन खोलने की मंजूरी दी है। और दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्तर, भारत का क्षेत्रफल पाकिस्तान से लगभग कितने गुना बड़ा है? तो इसका जो सही आंसर ये ऑप्शन बी, चार गुना बड़ा है। दोस्तों भारत का जो क्षेत्रफल है ये पाकिस्तान से लगभग चार गुना बड़ा है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, वेदों की ओर लोटो का नारा किसने दिया था? तो दोस्तों बताइए किसने दिया था? इसका जो सही answer option B, Dayanand Saraswati ने। दोस्तों वेदों की ओर लोटो का नारा दयानंद सरस्वती ने दिया था। क्वेश्चन नंबर बहत्तर, निम्नलिखित में से किस जनजाति द्वारा दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन बी, थारू जनजाति के द्वारा। और दोस्तों ये जो थारू जनजाति है दोस्तों ये उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक ज्योतिबा फुले के द्वारा लिखी गई थी? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये है ऑप्शन ए, गुलामगिरी। दोस्तों ज्योतिबा फुले के द्वारा ये गुलामगिरी पुस्तक लिखी गई थी। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर कब हुए थे? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर क्या होगा बताइएगा। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन डी, पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को दोस्तों ये गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर हुए थे। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर, गरीबी को मापने के लिए उपयोग की जाने वाली सामान्य विधि जो आय या उपभोग के स्तर पर आधारित होती है तो क्या कहलाती है? तो दोस्तों ये ऑप्शन सी गरीबी रेखा ही कहलाती है। तो दोस्तों आज की वीडियो क्लास इतनी ही है। दोस्तों अगर वीडियो क्लास पसंद आए तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर देना, जिससे कि अगली वीडियो क्लास की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके।